Hello friends, welcome to PKB EduGyan YouTube channel. तो दोस्तों कैसे हो आप सभी। आज के वीडियो में दोस्तों हम उन स्टूडेंट्स की बात करने वाले हैं जिनको 10th class के अंदर डायरेक्टली पास कर दिया गया है और उन्होंने अभी प्लस वन के अंदर एडमिशन लेना है। तो दोस्तों खास करके उन स्टूडेंट्स की बात करूंगा जो हरियाणा से बिलोंग करते हैं, चाहे बोर्ड कोई भी हो, किसी भी बोर्ड से वो पास हुए हो, एच बी एस ई या फिर सी बी एस ई, कोई मैटर नहीं करता। अगर आप हरियाणा के कैंडिडेट हो तो दोस्तों आपके लिए एक Golden chance है और Golden chance क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइज़ यार आप admission in CCS HAU Chaudhary Charan Singh Haryana agriculture university के अंदर आप एडमिशन ले सकते हो BSc honours six year programme के अंदर। और एडमिशन किस तरह से होगा तो गाइज़ यार आपको 10th पास जो हो जाती है उसके बाद एक एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होता है। उस एग्ज़ाम के अंदर अगर आप अच्छे मार्क्स स्कोर करते हो तो आपका यहाँ पर एडमिशन हो जाता है। अभी कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिनको नहीं पता है CCS HAU के बारे में। तो दोस्तों CCS HAU के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। फुल फॉर्म मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, Chaudhary Charan Singh Haryana agriculture university. ये दोस्तों एशिया की लार्जेस्ट यूनिवर्सिटी है और अगर आपका एडमिशन इसके अंदर हो जाता है तो आपका फ्यूचर जो है वो सिक्योर हो जाएगा। बीएससी एग्रीकल्चर की फील्ड में आप आसानी से जॉब गेट कर जाओगे, या फिर आप फर्दर स्टडीज़ करना चाहते हो तो भी आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा अगर आप यहाँ से बीएससी एग्रीकल्चर करते हो। कुछ स्टूडेंट्स का ड्रीम ये रहता है कि वो फॉरेन में जाकर जॉब करना चाहते हैं, तो दोस्तों इस यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन लेने के बाद आप फॉरेन में जाकर भी जॉब कर सकते हो। अभी दोस्तों बेनिफिट ऑफ एग्ज़ाम कैंसलेशन, आपके जो एग्ज़ाम कैंसिल हुए हैं उनका फ़ायदा उठाना है आपको। अभी आप फ़ायदा किस तरह से उठाओगे तो गाइज़ यार अगर आपके एग्ज़ाम कैंसिल ना होते तो आपको सभी सब्जेक्ट 10th के पढ़ने पड़ते, जैसे कि हम बात करते हैं सोशल साइंस की या फिर मैथ्स की, जो काफ़ी लेंथी होते हैं, काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, उनके अंदर आपको काफ़ी टाइम भी लगाना पड़ता। तो गाइज़ यार आपको सिर्फ इस एग्ज़ाम के लिए सिर्फ और सिर्फ साइंस और एग्रीकल्चर ही पढ़नी है, ना आपको हिंदी पढ़ने की ज़रूरत है, ना आपको इंग्लिश पढ़ने की ज़रूरत है, ना आपको मैथ पढ़ने की ज़रूरत है, ना आप एसएसटी पढ़ेंगे। सिर्फ साइंस की और एग्रीकल्चर की ही तैयारी करनी है। तो दोस्तों आपके लिए ये एक बहुत ज़्यादा या फिर हम कह सकते हैं बहुत बढ़िया हो गया है अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो CCS HAU के अंदर। बाकी दोस्तों डिटेल्स ऑफ एग्ज़ाम, यानी कि एग्ज़ाम की डिटेल, जैसे कि एग्ज़ाम के अंदर सिलेबस क्या रहता है, पैटर्न क्या रहता है, उसकी मैं ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ। आप वो वीडियो ज़रूर देखिए ताकि आपको पता चले कि वो HAU का जो एग्ज़ाम होता है या फिर एडमिशन का प्रोसीजर होता है वो क्या रहता है। उसके लिए दोस्तों आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को विजिट कीजिए और वहाँ से आपको वीडियो मिल जाएगी। आप वीडियो देखोगे तो आपको पूरा पता चल जाएगा किस तरह से एडमिशन होता है।
और मैं आपको पूरी तरह से एवरी सिचुएशन पर आपकी हेल्प करने वाला हूँ, आप लिखा हुआ देख सकते हो। और आपको हर तरह का मैटर भी मैं प्रोवाइड करूँगा इसी चैनल पर। जो भी स्टडी मटेरियल होगा, एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, प्रीवियस ईयर पेपर्स जो होंगे इस वो भी मैं आपको करवाने वाला हूं। तो आप चैनल से भी जुड़े रह सकते हैं अगर आपको एडमिशन लेना है HAU के अंदर। बाकी दोस्तों आप कनेक्टेड रहोगे तो आपको ये भी बेनिफिट होगा कि एग्जाम स्ट्रेटेजी प्रिपरेशन टिप्स भी मैं आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर करना चाहते हो तो आप इसी यूनिवर्सिटी से कीजिए। प्लस टू के बाद करोगे तो दोस्तों उससे अच्छा आप अभी ही कर लें, 10th के बाद ही डायरेक्टली आप ट्राई करें। अगर आप एग्रीकल्चर में अपना फ्यूचर जो है वो डेवलप करना चाहते हो तो दोस्तों आपके लिए यह एक Golden chance है। एग्ज़ाम में अभी काफ़ी टाइम पड़ा है, आपके पास तैयारी करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम है, आप आसानी से तैयारी कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको तैयारी अभी से ही शुरू करनी होगी। अब कुछ स्टूडेंट्स का डाउट ये है कि एग्रीकल्चर का हमारे पास मैटर नहीं है, सिर्फ साइंस साइंस है आपके पास। तो दोस्तों आप साइंस जो भी है एनसीईआरटी की बुक है वो आप स्टडी करना शुरू कर दीजिए डीपली। एग्रीकल्चर का कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन इतने टाइम तक आप साइंस की अच्छी तरह से तैयारी कर लीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह देने जल्दी ही हम चैनल पर शुरू कर देंगे। तो दोस्तों आपका कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करें, आपके डाउट को मैं जल्दी ही सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जल्द ही अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान भी रखें दोस्तों। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।